R dot B H H का क्या मतलब बनता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। वैसे तो बिना कॉन्टेक्स्ट के इसका पूरा मतलब बता पाना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन फिर भी हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। हो सकता है आप इसी मतलब को ढूंढ रहे हो। आर बी जो है वो नॉर्मली राजा बहादुर को कहा जा सकता है, यानी कि R B typically stands for Raja Bahadur which is a honorific title in some cultures, यानी कि राजा बहादुर जो है वो ऑनरिफिक यानी कि एक सम्मान देने वाला टाइटल होता है बहुत सारे कल्चर्स में। Often used for noble and distinguished individuals, यानी कि जो नोबल या राजा या राजा के जो खानदान से लोग होते हैं या ऊंचे पदों पर जो लोग होते हैं उन्हें आर बी कहा जाता है। इसके अलावा एच एच जो है वो कॉमनली रिप्रेजेंट्स हिज हाइनेस, यानी कि किसी मेल ऐसे मेंबर को जो राजा हो या वहाँ का कोई बड़ा ओहदेदार हो तो उसके लिए भी एच एच यानी कि हिज हाइनेस का इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये भी एक तरीके का ऑनरिफिक टाइटल होता है रॉयल्टी के लिए या हाई रैंकिंग फिगर्स के लिए, यानी कि H H commonly represents his highness, another honorific title for royalty और high ranking figures. So R B H H could refer to someone with the title Raja Bahadur and his highness, यानी कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसे राजा बहादुर कहा जाता हो और हिज हाइनेस कहा जाता हो उसके लिए आर बी एच एच का इस्तेमाल किया जा सकता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।